सेवनटीन जनवरी को S24 series के साथ One UI 6.1 release होने वाला है और इतना ज़्यादा क्रेज मैं इससे पहले किसी भी और UI के अंदर नहीं देखा था, जो कि One UI 6.1 को लेके है। और हो भी क्यों ना, क्योंकि One UI 6.1 AI based होने वाला है। बट देखना ये होगा कि Samsung की जो बाकी सारे एग्जिस्टिंग स्मार्टफोन्स है, उसके अंदर किस तरह से AI को Samsung इंप्लीमेंट करता है। क्योंकि फोन का जो प्रोसेसर है वो भी AI capable होना चाहिए और S24 series के अंदर स्नैपड्रैगन का एट जेन थ्री प्रोसेसर हमें देखने को मिलता है, जो कि एक अच्छे खासे AI capable processor है। और S24 series के अंदर जितने भी AI related features आने वाला है, उसका अगर आधा भी features बाकी सारे Samsung के स्मार्टफोन्स में आ गया तो भाई साहब मजा ही आ जाएगा। और अब तक ऐसे छह one U I six point one के AI features लीक हो चुका है। तो इन्हीं features के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहला फीचर, किसी भी वेब पेज को आप समराइज कर सकते हो AI की मदद से। तो अगर आप पढ़ने के लिए या फिर किसी चीज को जानने के लिए वेबसाइट के आर्टिकल्स वगैरह रीड करते हो, एंड कई लोग तो इसी वजह से उसे छोड़ देते हैं क्योंकि पढ़ते पढ़ते तो रात हो जाएगा, इतना बड़ा और लंबा सा आर्टिकल है। तो इन्हीं सारे बड़े आर्टिकल्स का AI आपको एक छोटा सा समरी बना के दे देगा, जिससे पढ़ते हुए आपको रात नहीं होगा। एंड इसके बाद next feature AI based image transformation. And by the way, ये फीचर आपको फोन की गैलरी एडिटर में देखने को मिलेगा। तो अगर आपको किसी भी फोटो के अंदर ऑब्जेक्ट को बड़ा करना है, उसे छोटा करना है, मूव करवाना है, तो ये सभी काम आप इस टूल की मदद से कर पाओगे। नेक्स्ट फीचर क्विक ट्रांसलेशन, और इस फीचर की मदद से आपस में कई सारे लोग जुड़ सकते हैं। मींस कि अगर आप कभी बाहर जाते हो या फिर इंडिया के अंदर भी किसी और जगह पे और स्टेट में जाते हो जहां पे आपको उसका जो लैंग्वेज है वो आपको नहीं समझ में आता है, तो इस फीचर का मदद करके आप लाइव ट्रांसलेट कर सकते हो, मतलब कि सुन सकते हो। जिससे भी आपको बात करना है सिंपली इस ट्रांसलेशन को आपको ऑन करना है एंड वो जो भी कहेगा ऑटोमेटिकली ये ट्रांसलेट करके आप जिस भी भाषा में देखना चाहते हो या फिर सुनना चाहते हो आप वो काम कर पाओगे। Next feature circle to search. अब गूगल लेंसेज के बारे में आपने जरूर सुना होगा, आप में से काफी सारे लोग इस्तेमाल भी कर रहे होंगे। तो अगर आपको किसी भी फोटो को देखना है, चेक करना है, सपोज मैंने कुछ भी ड्रेस पहन कर रखा हूँ या फिर कोई भी चीज, ये माइक है, आपको जानना है कि ये कौन सा माइक है, तो सिंपली आप इसका स्क्रीनशॉट लेके जैसे ही गूगल लेंसेज में डालोगे वो आपको एनालाइज करके बता देगा कि ये कौन सा माइक है। बट प्रॉब्लम पता है क्या है कि वो सही से डिटेक्ट कई बार नहीं कर पाएगा कि आपने क्या माइक के लिए सर्च किया है या फिर मैंने जो ये हुडी पहना हुआ है इसके लिए आपने सर्च किया है, या फिर आपको मुझे देखना है कि मैं इंटरनेट पे एग्जिस्ट करता हूँ या फिर नहीं। तो इसी चीज का सोल्यूशन है सर्कल टू सर्च। मीन्स कि अगर आपको सिर्फ इस माइक को सर्च करना है तो इस जगह पे आपको सर्कल करना है और इंटरनेट से ये ऑटोमेटिकली डेटा फैच करके बता देगा कि ये कौन सा माइक है। तो मोटा मोटी तौर पे आप ऐसे समझो, अगर आपके पास कोई भी फोटो है एंड उस फोटो में से अगर आपको एक छोटा सा ऑब्जेक्ट को फाइंड करना है इंटरनेट पे, तो इस फीचर की मदद से आप ये काम कर पाओगे। एंड इसके बाद next feature summarise and translate voice recordings. अगर आपके पास कोई भी वॉइस रिकॉर्डिंग है, सपोज आप व्हाट्सएप यूज करते हो एंड आपके दोस्त ने एक आपको वॉइस रिकॉर्डिंग भेजा। अभी आप फैमिली के साथ हो, सुन भी नहीं सकते कि मेरे दोस्त ने क्या भेजा है मुझे। तो इस केस में ये टूल आपका काम करेगा। सिंपली वॉइस रिकॉर्डिंग्स को पूरा ये एनालाइज करके आपको टेक्स्ट फॉर्मेट में बता देगा कि इसके अंदर क्या है। और अगर कोई बहुत ही बड़ा सा वॉइस रिकॉर्डिंग है तो ये आपको समराइज करके भी बता देगा कि इसके अंदर क्या है। एंड इसके बाद जो नेक्स्ट फीचर आपको देखने को मिलेगा वॉलपेपर के अंदर। तो वॉलपेपर के अंदर बेसिकली क्या होता है, हम कोई भी वॉलपेपर को डाउनलोड करते हैं एंड उससे सेट करते हैं, वहां पे एडिट करने का कोई भी ऑप्शन नहीं होता है। बट एआई अभी आपको हेल्प करेगा फोटोज को एडिट करने में एंड डायरेक्टली होम स्क्रीन या फिर लॉक स्क्रीन में सेट करने में। सो गाइज ये थे कुछ छह नए features one U I six point one के अंदर। और अगर आगे भी कोई नए features और आते हैं, leaks आते हैं, तो डेफिनेटली आपको इसके रिगार्डिंग वीडियो मिल जाएगा। तो मेक श्योर आपने i digital touch को सब्सक्राइब कर लिया है और बेल आइकन को भी प्रेस कर लिया है। और इनमें से आपको सबसे अच्छा फीचर कौन सा लगा नीचे मुझे कमेंट करके जरूर बताना और वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.